Hey guys, this is Dr. Anjali. Welcome back to my YouTube channel and hope guys are doing good day. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Asthma की प्रॉब्लम के बारे में, यानी कि दोस्तों जो Asthma होता है जिसे हम कॉमन लैंग्वेज में दमा कहते हैं दोस्तों, इस प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे। क्या लक्षण, क्या symptoms हमको देखने को मिलते हैं अगर आपको Asthma की प्रॉब्लम है। साथ ही साथ जानेंगे हम इसके effective homeopathic medicine, यानी कि ऐसे मेडिसिन जो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती हैं अगर आप इनको यूज़ करते हैं। अगर आपको दमा की शिकायत रहती है, बहुत ही अच्छी, यकीन मानिए दोस्तों बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। आपकी जो Asthma के symptoms जितने भी हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि breathlessness होना, सांस बहुत छोटी छोटी आती हैं, और बहुत छोटी शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होने के साथ साथ आपको सांस लेने में दिक्कत आती है, कफ बना रहता है, गले में खराश रहती है, स्पेशली जब रात में आप सोने जाओगे तो आपको अस्थमेटिक अटैक, यानी कि आपको अचानक से आपकी नींद खुल जाएगी और आपको सांस लेने में दिक्कत होने की वजह से ये सिम्टम है दोस्तों। आपको चेस्ट में कंजेशन सा फील होता हो, बहुत टाइटनेस फील होती हो, प्रॉब्लम होती हो ब्रीथिंग करने में, तो ये सारे ही symptoms जो होते हैं दोस्तों, इन सब के बारे में भी हम अच्छे से जानेंगे। साथ ही साथ effective homeopathic medicine भी वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं आज का वीडियो। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Asthma होता क्या है। जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, यानी कि जो हमारी सांस की नली होती है, एयरवे ट्यूब होती है दोस्तों, वो बहुत ही ज़्यादा नैरो हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा जो है छोटी हो जाती हैं।
दोस्तों
साथ ही साथ दोस्तों उसकी जो वॉल होती है, रेस्पिरेटरी एयरवे जिसे हम कहते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा थिकन हो जाती हैं, उसमें म्यूकस का फॉर्मेशन ज़्यादा होने लग जाता है, या फिर दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सिक्रीशन ज़्यादा होने की वजह से वो हमारे रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन कर देगी, जिस वजह से वो म्यूकस जमने की वजह से हमें सांस लेने में दिक्कत होती है, ब्रीथिंग करने में इश्यूज आते हैं। साथ ही साथ अगर कंस्ट्रक्शन ऑफ एयरवेज है दोस्तों, उस कंडीशन को हम Asthma कहते हैं। आपको Asthma की प्रॉब्लम है दोस्तों तो आपको तमाम लक्षण देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको सबसे पहले ब्रीथिंग करने में इश्यूज आएंगे, यानी कि आपको सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होगी।
कहते हैं।
स्पेशली नाइट में जब आप सोने जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा समस्या होगी सांस लेने में, जिस वजह से आप अचानक से उठ जाओगे, आपको अस्थमेटिक अटैक हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों आपको कोराइजा हो सकता है, कैटरेक्ट की समस्या हो सकती है, आपको फ्रिक्वेंट स्नीजिंग हो सकती है, आपको चेस्ट में जो है दोस्तों पेन बना हो सकता है, कंजेशन, एक टाइटनेस सा चेस्ट में दबाव सा, हैवीनेस आपको लगेगा। साथ ही साथ दोस्तों आप जब भी सांस लेंगे तो बहुत छोटी छोटी सांस आएगी, यानी कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ आपको देखने को मिल सकती है, उसे हम दोस्तों Asthma कहते हैं। साथ ही साथ आपको कफ की शिकायत भी हो सकती है, यानी कि आपको जो है दोस्तों आपके गले में कफ जम सकता है, थ्रॉट में इरिटेशन हो सकती है, तो ये तमाम लक्षण आपको देखने को मिले। ये ध्यान रखिए दोस्तों, क्या आप टबेको तो नहीं लेते हैं, स्मोकिंग तो नहीं करते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिगर करता है आपको asthmatic problem को। साथ ही साथ दोस्तों ज़्यादा स्मोकिंग करने की वजह से, ज़्यादा धूल मिट्टी के इन्वायरमेंट में रहने की वजह से, ज़्यादा अगर आपको एलर्जी रहती है, या फिर दोस्तों अगर आपको साइनोसाइटिस की या फिर बहुत फ्रिक्वेंटली आपको कोल्ड बना रहता है, आपको सर्दी खांसी हमेशा ही बनी रहती है दोस्तों, जैसे ही आप कोल्ड के एक्सपोजर में आते हैं, डैम्प एयर की एक्सपोजर में आते हैं, वैसे ही आपको फ्रिक्वेंटली स्नीजिंग होने लग जाती हैं। तो ये सारे जो फैक्टर्स होते हैं दोस्तों, डस्ट हो गया हो, पॉलन हो गए हो, स्ट्रॉन्ग स्मेल जैसे कि परफ्यूम हो गया हो, इन सब की वजह से भी जो है आपको Asthma की प्रॉब्लम ट्रिगर होती हैं। तो ये ज़रूर ध्यान रखिए दोस्तों आप कि इन एनवायरमेंटल फैक्टर्स को आप थोड़ा सा जो है अवॉइड रखिए। साथ ही साथ अगर आप स्मोकिंग करते हैं, टबेको इंटेक करते हैं, तो उसको भी दोस्तों अवॉइड रखने का बिल्कुल से बिल्कुल जो है आप प्रयास कीजिए, क्योंकि ये ट्रिगर फैक्टर्स जो है दोस्तों ये बहुत ज़रूरी होते हैं। इन्हें हम अवॉइड करेंगे जब ही जाके हमारी जो ये प्रॉब्लम है वो इजीली हम सिक्योर कर सकते हैं। बेटर रिजल्ट के लिए हमको ये चीज़ का ज़रूर। तो अब बात करते हैं इसके effective homeopathic medicine का। सबसे पहली और सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है वो है अस्थारेक्स सिरप, यानी कि जो अस्थारेक्स सिरप होता है बहुत ही अच्छा सिरप है दोस्तों, यकीन मानिए न्यू लाइफ कंपनी का यह आता है और ये तीन इसकी जो है क्वांटिटी में अवेलेबल होता है, यानी कि आपको 100 एम एल, 200 एम एल या फिर दोस्तों आपको साढ़े चार सौ एम एल में भी ये मिल जाता है। अफोर्डेबल प्राइस के साथ आपको मिलता है। लगभग इसकी प्राइस आपको 150 अराउंड मिल जाएगी अगर आप इसे 100 एम एल समथिंग परचेस करते हैं, या फिर 200 परचेस करते हैं तो भी आपको इजीली 150 अराउंड आपको प्राइस मिल जाती है। 100 एम एल की प्राइस आपको 90 टू 100 अराउंड मिल जाती है, अफोर्डेबल है। अगर आपको ब्रोंकाइटिस की भी समस्या हो, साथ ही साथ आपको अस्थमेटिक अटैक हो, चाहे दोस्तों अगर आपको निमोनिया की प्रॉब्लम हो, दोस्तों बहुत ज़्यादा म्यूकस बलगम बनता है तो उस कंडीशंस के लिए सांस लेने में दिक्कत आती है, ब्रीथिंग इश्यूज होते हैं, बहुत ज़्यादा आपको सांस लेने में दिक्कत होने की वजह से आपको breathlessness की वजह से आपको आपका शरीर बहुत ज़्यादा थका थकान सा हो जाता है, बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाता है दोस्तों, खास खास के सांस लेने की वजह से दोस्तों, तो उस कंडीशन के लिए भी बहुत अच्छा अस्थारेक्स सिरप को आप ज़रूर परचेज कीजिए।
अच्छी है।
इसको आप कैसे लेंगे अब वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले अगर आप एडल्ट लेते हैं, यानी कि बड़े अगर लेना चाहते हैं, तो इसकी आपको 10 एम एल ढक्कन में भर लेना है और उसे कम से कम दिन में तीन बार तो ज़रूर इस्तेमाल करना है। यानी कि दोस्तों 10 एम एल आपको भर के थ्री टाइम्स अ डे आपको ज़रूर से ज़रूर लेना है। अगर फ्रेंड्स आप बच्चे को देना चाहते हैं, चिल्ड्रंस को देना चाहते हैं, जो बच्चों के अंदर asthmatic problem होती है दोस्तों, तो उस कंडीशन में आप उन्हें पाँच एम एल यानी कि एक चम्मच यानी कि वन टीस्पून जो है आप भर के उसे कम से कम दिन में तीन बार ज़रूर इनका सेवन उन्हें करवाइए। साथ ही साथ दोस्तों ये बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप इसका एक शुगर फ्री आता है तो वो भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। शुगर फ्री अस्थारेक्स सिरप तो वो भी आप परचेस कर सकते हैं अगर आपको शुगर, आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हमारी दूसरी मेडिसिन, जो सेकेंड मेडिसिन है वो मैं अब आपको कॉम्बिनेशन बताती हूँ।
यानी कि मदर टिंचर कॉम्बिनेशन है, इसे आप प्रिपेयर कीजिए घर पे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट भी आपको इस मदर टिंचर के देखने को मिलेंगे। इस मदर टिंचर के जो कॉम्बिनेशन है उसमें आपको दो मेडिसिन ऐड करनी है, यानी कि पहली जो मेडिसिन है वो है दोस्तों aspidosperma q, यानी कि aspidosperma mother tincture.
Aspidosperma
Aspidosperma Q जो होता है दोस्तों बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, स्पेशली आपको breathlessness होती है, सांस लेने में परेशानी होती है, आपके खून के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो, हो जाती है क्योंकि प्रॉपर आप ऑक्सीजन नहीं ब्रीथ कर पाते उस वजह से। साथ ही साथ आपको आपके शरीर बहुत ज़्यादा ब्लूइश कलर का काइनोसिस होने लग जाता है ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से, बिल्कुल ठंडा पड़ जाता है, बिल्कुल सा एकदम नीला पड़ने लग जाता है ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से। साथ ही साथ दोस्तों बहुत ज़्यादा आपको breathlessness होने के साथ साथ शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होने के साथ साथ आपको कफ भी बना रहता है दोस्तों। तो उस कंडीशन के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन होती है aspidosperma q. इसकी जो आपको क्वांटिटी लेना है दोस्तों, ये जैसे कि आप दोस्तों अगर इसे प्रिपेयर करेंगे तो आपको सबसे पहले हंड्रेड एम एल की खाली फियाल खरीद के ले आना है आपके नियरेस्ट होम्योपैथिक शॉप से। और दोस्तों इसकी इस aspidosperma q जो मदर टिंचर मैंने आपको बताया है उसके आपको इसके अंदर थर्टी परसेंट जो है ऐड करना है, यानी कि हंड्रेड एम एल आप जब खाली फियाल एक खाली बॉटल लेकर आएंगे तो उसके अंदर आपको तीस प्रतिशत ही आपको जो है aspidosperma q मदर टिंचर डालना है। रिमेनिंग जो सेवेंटी परसेंट है दोस्तों वो आपको डालना है ब्लाटा। बहुत ही अच्छा मदर टिंचर है दोस्तों blatta Q, specially top grade remedy है Asthma की प्रॉब्लम के लिए। Asthma से अगर आप पीड़ित है तो उसके लिए, चाहे आपको ब्रोंकाइटिस की क्यों ना शिकायत हो, आपकी जो आपकी सांस नली है वो बिल्कुल सूज गई है, उस उसमें इन्फ्लामेशन हो गया है, म्यूकस बहुत ज़्यादा जमा हुआ है जिस वजह से आपको सांस लेने में परेशानी आ रही है दोस्तों। रात में भी स्पेशली आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है सांस लेने में, आपकी नींद एकदम से चमक जाती है न ले पाने की वजह से, तो उस कंडीशन के लिए भी आप ब्लाटा का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है blatta q को आप इस, इसकी सेवेंटी परसेंट जो है आपको इस बॉटल के अंदर डालना है, यानी कि सत्तर प्रतिशत आपको ब्लाटा डालना है और रिमेनिंग थर्टी परसेंट जो है आपको aspidosperma q मदर टिंचर इसमें ऐड करना है। फ्रेंड्स जब आप इसे प्रिपेयर कर लेंगे तो आपको इसकी ट्वेंटी ड्रॉप्स आधे कप पानी में डालना है, यानी कि हाफ कप ऑफ वाटर आपको लेना है। आ, आप नॉर्मल वाटर भी ले सकते हैं या फिर दोस्तों आप गर्म पानी हल्का सा गुनगुना जिसे हम नॉर्मल लक वार्म वाटर कहते हैं, तो वो आधा कप पानी आपको लेना है। उसके अंदर ये कॉम्बिनेशन जो आपने प्रिपेयर किया है उसके आपको सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी ड्रॉप्स ही डालनी है, यानी कि बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर आपको कम से कम दिन में तीन बार ज़रूर से ज़रूर इसको लेना है, यानी कि twenty drop half cup water के साथ आपको थ्री टाइम्स अ डे आपको लेना है। और जब भी आप फर्स्ट मेडिसिन लेते हैं या दूसरी मेडिसिन लेते हैं तो उसके बीच में आपको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट का अंतर रख के ही मेडिसिन को इंटेक करना है। जैसे कि आपने पहले जो अस्थारेक्स सिरप आप लेंगे तो वो जैसे आप सुबह लेते हैं तो उसके पंद्रह मिनट बाद ही आपको ये जो सेकेंड मेडिसिन है जो प्रिपेयर करिए वो आपको लेना है।
है।
ऐसा आपको दिन में तीन बार लेना है, यानी कि सुबह, दोपहर और शाम भी आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आप इसे लेते हैं तो कहाँ से परचेज करेंगे।
हैं।
इन दोनों की ही मैंने आपको जो लिंक जो है, आपको मेडिसिन की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर ली है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप ज़रूर जो है इन्हें परचेज़ कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट एम एल इसकी अवेलेबल है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप इसे परचेज़ कर सकते हैं और ज़रूर बनाइए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों। और स्पेशल अगर आप मुझसे किसी भी वीडियो चाहते हैं किसी टॉपिक से रिगार्डिंग, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पर ही एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नीचे लाइक का बटन है, उसे ज़रूर से ज़रूर दबा दीजिए। नीचे ही शेयर का बटन है, उससे दबा के आप अधिक से अधिक अपने फैमिली मेम्बर, रिलेटिव्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।
मिलते हैं।
जल्दी एक नई वीडियो में, till then keep smiling and जय हिंद।